नमस्कार आप सभी को RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Rajasthan police constable और वनपाल वनरक्षक B S T C P T T सभी एग्जाम्स के लिए rajasthan gk हम आज डिस्कस करने वाले हैं। ये क्विक रिवीजन होगा, सुपर फास्ट टेस्ट होगा और परीक्षा में ऐसे ही कुछ देखने को आपको मिलने वाले ये क्वेश्चन। और हाँ, अगर आप पहली बार हैं RAJASTHAN CLASSES पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी? बोले सर ये पीडीएफ हमें मिलेगी RAJASTHAN CLASSES की वेबसाइट पर। ये दोस्तों वेबसाइट आपको गूगल में जाकर लिखनी है। क्या लिखेंगे आप? सिर्फ RAJASTHAN CLASSES लिखेंगे गूगल पर जाकर, तो आपको ये वेबसाइट सबसे पहले ही पेज पर मिल जाएगी और यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं कंप्लीट कोर्स कांस्टेबल का, वनपाल वनरक्षक का, पीटीटी का और भी अन्य सब, सब का, ठीक है। तो आप गूगल पर जाकर लिखेंगे तो आपको ये सारा कुछ मिल जाएगा और पीडीएफ भी मिल जाएगी। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है राज्य सरकार और जिले के बीच समन्वय कार्य करता है कौन करता है, ये आप सभी को बताना है। <clears throat> तो यहाँ पे आप सभी का राय, राज्य सरकार और जिले के बीच में जो समन्वय का कार्य करता है वो जिलाधीश करता है। दोस्तों कौन करता है? जिलाधीश करता है। मतलब फिलहाल हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, संविधान में राज्य के मुख्यमंत्री के कर्तव्य किस अनुच्छेद में निर्धारित है? इनमें से राइट आंसर देखिए, ये तो जो है ना, ये एक सौ सत्तावन ये राज्यपाल की योग्यताओं से संबंधित है, राज्यपाल से संबंधित है, ठीक है। और यहाँ पे आप सभी का ये दो सौ तेरह ये न्यायालय से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर 167। मुख्यमंत्री के कर्तव्य की बात अगर हो रही है तो यहाँ पे 167 हो जाएगा अनुच्छेद आर्टिकल। और ये एक सौ तिरसठ है, ये शुरुआत में मुख्यमंत्री के कार्य वगैरह से संबंधित है, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। <clears throat> किस प्रकार की मृदाएँ लिथोसोल्स भी कहलाती है? इनमें से कौन से प्रकार की जो मृदाएँ हैं वो लिथोसोल्स भी कहलाती है? दोमट मृदाएँ, मरुस्थलीय मृदाएँ, पर्वतीय मृदाएँ या लाल मृदाएँ? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पर्वतीय मृदाएँ, ठीक है ना। तो बिल्कुल आसान भी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा आपका, है ना। राजस्थान का पहला बियर रेस्क्यू सेंटर का पूछा जा रहा है। देखिए पहला भालू अभ्यारण्य आपसे पूछा जाए, भालू अभ्यारण्य कहाँ पर है, तो दोस्तों आप क्या करते, ये हम करते जालोर, है ना। लेकिन जब पूछा जाए कि बियर रेस्क्यू सेंटर कहाँ पर है, तो प्यारे साथियों राइट आंसर आपका हो जाएगा जयपुर, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। अगला क्वेश्चन, राज्य की वह झील जिसके तट पर संगमरमर के 25 शिलालेख स्थित है।
सॉरी, तो यहाँ पे जो है राजसमंद झील के किनारे, राजसमंद जिले में है दोस्तों। कौन सी झील के किनारे? राजसमंद झील के किनारे, राजसमंद जिले में। ये 25 बड़ी बड़ी शिलाओं पर ये शिलालेख लिखे हुए हैं, ठीक है। कोई टूट भी गए हैं लेकिन सारे जो है पूर्णतः स्थिति में वैसे भी नहीं है। और इसकी बात करी जाए कि राज सिंह ने इस प्रशस्ति को लिखवाया था, राज सिंह के काल में इस प्रशस्ति, प्रशस्ति को लिखवाया गया था और ये विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति मानी जाती है, शिलालेख माना जाता है प्यारे साथियों, ठीक है। जल्दी बता, जल्दी बताइए ये कि इसके जो लेखक हुए वो कौन हुए या उत्कीर्णक जो हुए वो कौन हुए, ये आप बताइए, जल्दी से बताइएगा। रे, कल्लर और ऊसर किस प्रकार की मृदा के अन्य नाम है दोस्तों, ये बताइए। रे, कल्लर व ऊसर किस मृदा के अन्य नाम है? लवणीय मृदा, काली मृदा, लाल मृदा, जलोढ़ मृदा। तो प्यारे साथियों यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा लवणीय मृदा। <coughs> सॉरी, यहाँ पे आपका ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन, चौदहवीं विधानसभा में राजस्थान के किस जिले से सर्वाधिक महिला विधायक निर्वाचित हुई थी? बात हो रही है चौदहवीं विधायक विधानसभा, अभी कौन सी चल रही है? ये अभी पंद्रहवीं चल रही है, लेकिन हम बात करेंगे चौदहवीं की। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर गंगानगर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? गंगानगर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित पुस्तक जिसका नाम है my picture of free India, ठीक है, my picture of free India किसकी रचना है? पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित पुस्तक जिसका नाम है my picture of free India किसकी रचना है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, बलवंत राय मेहता। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी ऑप्शन। राजस्थान में ग्राम पंचायत के सरपंच, उपसरपंच तथा वार्ड पंच अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करते हैं? तो देखिए दोस्तों, जिला कलेक्टर को, जिला प्रमुख को, विकास अधिकारी को या पंचायत, पंचायत समिति के प्रधान को। देखिए राजस्थान में ग्राम पंचायत के सरपंच, उपसरपंच और वार्ड पंच ये अपना एसडीएम को देते हैं ना, विकास अधिकारी को। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, मुख्यमंत्री के वेतन एवं मुख्यमंत्री के वेतन एवं भत्तों का निर्धारण कौन करता है? मुख्यमंत्री के वेतन और भत्तों का निर्धारण निर्धारण कौन कौन करता है ये बताइए, राज्यपाल या राज्य विधानमंडल? बोले सर इनमें से, इन दोनों में से कोई ना कोई होगा, कोई ना कोई कैसे होगा? आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर, कुटीर ज्योति योजना का संबंध किससे है? कुटीर ज्योति योजना का संबंध किससे है? ग्रामीण कुटीर उद्योग, शिक्षा, ग्रामीण शिक्षा या ग्रामीण क्षेत्र में मकान निर्माण या फिर ग्रामीण विद्युत कनेक्शन। तो देखिए राइट आंसर जो होगा ना वो हो जाएगा डी ऑप्शन, ग्रामीण विद्युत कनेक्शन। क्या हो जाएगा राइट आंसर? ग्रामीण विद्युत कनेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है कुछ इस प्रकार से कि राजस्थान लोक सेवा गारंटी अधिनियम कब लागू किया गया? राजस्थान लोक सेवा गारंटी अधिनियम जो है ये कब लागू किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा चौदह नवंबर को। चौदह नवंबर नवंबर 2011 को ये लागू किया गया था। उन्नीस सौ अड़तीस में जयपुर प्रजामंडल का अध्यक्ष, सॉरी, प्रथम वार्षिक अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में किया गया? <clears throat> उन्नीस सौ अड़तीस में जयपुर प्रजामंडल का अधिवेशन हुआ था, वो जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में या कपूर चंद पाटनी की अध्यक्षता में, ये आप लोग बताएंगे। बोले सर जमनालाल बजाज की अध्यक्षता में ये पहला वार्षिक अधिवेशन हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। हालांकि अगर बात करें कि अध्यक्ष कौन थे इसके पहले, तो कपूर चंद पाटनी थे इसके पहले अध्यक्ष। बादली दोस्तों एक रचना है और इसके रचनाकार कौन है? बादली क्या है? एक रचना है, एक कृति है। इसके रचनाकार की बात करी जाए तो शर्मा जी नहीं है, मुकुल जी भी नहीं है, बिट्टू सूजा भी नहीं है, चंद्र सिंह बिरकाली है दोस्तों, चंद्र सिंह बिरकाली है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हाथी दांत की वस्तुओं का प्रमुख केंद्र जो है वो कौन सा है? हाथी दांत की वस्तुओं का प्रमुख केंद्र जो है वो जोधपुर, जयपुर, कोटा, झालावाड़। तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा बी ऑप्शन, जयपुर। क्या हो जाएगा? जयपुर को आप सभी लोग लॉक करेंगे, ऑप्शन नंबर बी जयपुर। हाथी दांत की वस्तुओं का प्रमुख केंद्र जयपुर है। अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को मत्स्य संघ का उद्घाटन समारोह किस दुर्ग में हुआ था? देखिए दोस्तों 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ का उद्घाटन हुआ। सबसे पहला ये मतलब शुरुआत थी सबसे पहली ये सात चरणों की। सात चरणों में क्या हुआ था दोस्तों? राजस्थान का एकीकरण हुआ, ये आप सभी लोग जानते हैं। और पहला जो चरण था वो था 18 मार्च 1948, ये लोहागढ़ भरतपुर से शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नाक में पहने जाने वाली वाले वेसरी आभूषण का एकमात्र चित्रण किस चित्र शैली में मिला है? ये आप लोग बताएंगे। नाक में पहने जाने वाले वेसरी आभूषण का एकमात्र चित्रण कौन सी चित्र शैली में मिला? वैसे आप सब जानते हैं कि किशनगढ़, किशनगढ़ शैली जो है ना, ये देखिए, ये किस किशनगढ़ जो शैली है ये ऐसी शैली है जो नारी सौंदर्य पर आधारित है, ठीक है, नारी सौंदर्य पर आधारित है। तो ये आभूषण वेश भी इसका एक एकमात्र क्या है, आकर्षण है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, मुख्य सचिव के पद पर नियुक्त होने वाले अधिकारी का चयन किसके द्वारा किया जाता है? गृह मंत्री के द्वारा, मुख्यमंत्री के द्वारा, या राष्ट्रपति के द्वारा, या राज्यपाल के द्वारा? तो इसमें ज़्यादा बात करने की आवश्यकता ही नहीं है, मुख्यमंत्री को लॉक करेंगे, ठीक है, सी ऑप्शन हो जाएगा आपका। और अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है राजस्थान राज्य सहकारी। अब देखिए, अब मुख्य अब मुख्य सचिव कौन है, जिनको भी बताए जल्दी बताइए। राजस्थान राज्य सहकारी उपभोक्ता संघ कानफेड, कानफेड का गठन कब किया गया, ये आप सभी बताएंगे, जल्दी बताइए, क्या बताइएगा। राइट आंसर जो है आप सभी का क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, 27 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को, बी ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा। और मुख्य सचिव की बात करें उषा, श्रीमती उषा शर्मा है ना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, दूधवा खारा आंदोलन किस रियासत से संबंधित है? दूधवा खारा आंदोलन जो है ना, ये कौन सी रियासत से संबंधित है, ये आप सभी से क्वेश्चन किया जा रहा है। तो आप सबका राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, दूधा दूधवा खारा जो है बीकानेर से संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? बीकानेर से। तिल का क्या होता है बताइए? तिल का, तिल का देखिए भीलों की तंग धोती है, पुरुषों का वस्त्र है, महिलाओं का वस्त्र है, या फिर भीलों का लुंगड़ा है। तो सही जवाब आपका हो जाएगा पुरुषों का वस्त्र। नहीं सर, तो सर हो जाएगा यहाँ पे सी ऑप्शन, महिलाओं का वस्त्र, महिलाओं का वस्त्र हो जाएगा सी ऑप्शन लॉक। राजस्थान में नगर निगम की श्रेणी में आने के लिए शहर की जनसंख्या सीमा क्या होनी चाहिए? एक लाख से अधिक, तीन लाख से अधिक, पाँच लाख से अधिक। राजस्थान में नगर निगम की श्रेणी में आने के लिए पाँच लाख से अधिक जनसंख्या होनी चाहिए उस शहर या नगर की। सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा आपका। ओके, अगला क्वेश्चन, तांबा के लिए प्रसिद्ध बन्नों वालों की ढाणी राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तांबा के लिए प्रसिद्ध है और यह नाम है बन्नों वालों की ढाणी, ये राजस्थान के कौन से जिले में? सीकर, झुंझुनू, बीकानेर या चूरू। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सीकर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कवि सूर्यमल मिश्र ने अपनी पुस्तक वीर सतसई लिखी, वंश भास्कर भी लिखा।
कवि सूर्यमल मिश्रण कौन थे? बूंदी के शासक राम सिंह के दरबारी कवि थे। ठीक है, अपनी पुस्तक वीर सतसई में इन्होंने पिंगल भाषा का प्रयोग नहीं करके डिंगल भाषा का प्रयोग किया। ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ग्वालियर प्रशस्ति में किस शासक को नारायण और मलेच्छों का नाशक भी कहा गया है? ग्वालियर प्रशस्ति में कहा गया है, वे कौन सा, इनमें से वो कौन सा प्रतिहार शासक है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा नागभट्ट प्रथम, मल्लेच्छों का नाशक, बी ऑप्शन राइट। अगला क्वेश्चन देखिए, आदिवासी में प्रचलित लीला मौर्य जो संस्कार है ना, ये किस अवसर से जुड़ा हुआ है? आदिवासी में प्रचलित लीला मौर्य संस्कार जो है ना, ये किस अवसर से जुड़ा हुआ है? तो ये विवाह अवसर से जुड़ा हुआ है। राइट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। राणा कुंभा को राजस्थान का अभिनव भरताचार्य कहा गया है। पता है सभी को कि अभिनव भरताचार्य किसको कहा गया है? अभिनव भरताचार्य किसे कहा गया है? राणा कुंभा को क्यों कहा गया? क्योंकि ये संगीत प्रेमी थे, ये आप सबको ध्यान में रखना है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले जो वन है ना, वो कहाँ पे पाए जाते हैं? ये आप सभी को बताना है। जल्दी बताइए, राजस्थान में उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन जो कहाँ पाए जाते हैं? वो अलवर में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वाले वन। अगला क्वेश्चन आता है कि भेड़ की कौन सी प्रजाति भारतीय मेरू ने मेरीनो के नाम से भी जानी जाती है? जैसलमेरी, पुंग, पूग या फिर चोकला या फिर नाली। वैसे चोकला भेड़ जो है ये भारतीय मेरीनो के नाम से जानी जाती है, ये सबको पता है। नंबर तीस है, राजस्थान का पहला स्पाइस पार्क कहाँ पर खोला गया? झालावाड़, जैसलमेर, जोधपुर या जयपुर? बोले सर स्पाइस पार्क की आप बात करें, आप बात करें स्पाइस पार्क की तो जोधपुर में ओसिया में खोला गया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, खनन से होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? खनन से होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है, ये आप बताएंगे। इस बार इसका आंसर ही आपको ही देना है, <clears throat> भले ही बाहर आके कमेंट सेक्शन में दो या फिर जैसे भी देना चाहो, ठीक है। माही धवल राजस्थान की कौन सी मुख्य फसल की एक किस्म है? माही धवल, ये हमने हमने कई बार इस पर डिस्कस किया। माही धवल, माही धवल ये मक्का की किस्म है दोस्तों। किसकी है? मक्का की किस्म है।
अगला क्वेश्चन, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र किस संप्रदाय से संबंधित है? ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ये दोस्तों क्या है, एक श्लोक मंत्र है, किस संप्रदाय से संबंधित है? तो याद रखिएगा वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस जनजाति में मृत व्यक्ति के स्मारक पर बनी मूर्ति को आगड़ कहा जाता है? किस जनजाति में मृत व्यक्ति के स्मारक पर बनी मूर्ति को आगड़ कहा जाता है? तो वो भील जाति में कहा जाता है दोस्तों, ध्यान रखना, ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पूछा यूं जा रहा है कि भाई नड़ वाद्य यंत्र राजस्थान के किस क्षेत्र में अधिकांशतः प्रयुक्त होता है, ये आप लोग बताएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे जल्दी बताइए। जैसलमेर, मेवाड़, बीकानेर या बाड़मेर? बोले सर जैसलमेर हो जाएगा। ठीक है, जैसलमेर को लॉक करते हैं एक बार। लेकिन एक बात और है, मैंने आपको जो क्वेश्चन किया था दोस्तों, ठीक है, और क्वेश्चन कौन सा था, राजस्थान में खनन से होने वाली आय की दृष्टि से राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? इसका आंसर आपको बाहर के कमेंट सेक्शन में देना है। लेकिन मैं एक बार आपको अपनी वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ, ठीक है, वहाँ पर आपको सारे कोर्सेज थोड़े से दिखवा लेता हूँ, क्योंकि अगर आप नए हैं, पहली बार हैं, तो आपको थोड़ा सा ये, आ, ये इन्फॉर्मेशन देना भी ज़रूरी है। ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा मैं, ठीक है। तो आप गूगल पर जाकर लिखेंगे RAJASTHAN CLASSES, सिर्फ RAJASTHAN CLASSES लिखना है आपको गूगल पे जाके, और पहली जो भी लाइन आएगी ना उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर देंगे तो ये इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। अब देखो, आपको जो भी चाहिए, जैसे Rajasthan GK, India GK, SSC portal, latest job, science GK, latest post, आपको जो भी पोस्ट मिलती है वो लेटेस्ट पोस्ट के अंदर मिलती है। हम बात करेंगे यहाँ पे फ्रंट पेज है ये, इसमें देख लो आप यहाँ पे क्या क्या आपको मिल पा रहा है। राजा, राजस्थान पुलिस का जो है क्रैश, मतलब जितना भी आप पढ़ सको इसमें अभी तक, इसको आप अब नहीं डाउनलोड करेंगे, इसको तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है आपको। राजस्थान पुलिस के लिए मैं आपको बेस्ट बता देता हूँ, आप इसको डाउनलोड कीजिए। किसे, राजस्थान सामान्य ज्ञान ई-बुक फ्री है, दोनों पार्ट इसमें अवेलेबल है, आप इसको डाउनलोड करें और बढ़िया तरीके से पढ़ें, ठीक है। और बाकी जो है डेली ये क्लास, अब क्लास की पीडीएफ इस फॉर्मेट में मिलेगी यहाँ पे, इसमें राजस्थान GK लाइव क्लासेज में, ठीक है। बाकी वनपाल वनरक्षक का है, बीएसटीसी, पीटीटी, सारे कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है, आप ओपन करते हैं तो आपको मिल जाएंगे। राजस्थान GK के मेरे खुद के द्वारा लिखे गए नोट्स यहाँ पे हैं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी, लेकिन आप इस पर विजिट करेंगे तो ज़्यादा इतना कोई कठिन नहीं है। तो आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।